Diego Armando Maradona Argentina के एक पूर्व फुटबॉल खिलाड़ी और अर्जेंटीना के राष्ट्रीय टीम के वर्तमान प्रबंधक थे। उन्हें व्यापक रूप से आज तक का सबसे बेहतरीन फुटबॉल खिलाड़ी माना जाता है। FIFA player of the century पुरस्कार के लिए उन्हें इंटरनेट मतदान में सर्वप्रथम स्थान मिला और उन्होंने पेले के साथ पुरस्कार में साझेदारी की। अपने पेशेवर क्लब करियर के दौरान माराडोना ने Argentinos Junior, Boca Juniors, Barcelona, Sevilla, Newell's Old Boy और नापोली के लिए खेलते हुए अनुबंध शुल्क लेने में विश्व रिकॉर्ड कायम किया। अपने अंतर्राष्ट्रीय करियर में अर्जेंटीना के लिए खेलते हुए उन्होंने इक्यानवे कैप्स अर्जित किए और चौंतीस गोल किए। उन्होंने चार फीफा विश्व कप टूर्नामेंटों में खेला, जिसमें 1986 का विश्व कप शामिल था। इसमें उन्होंने अर्जेंटीना की कप्तानी की और टूर्नामेंट का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी होने का गोल्डन बॉल पुरस्कार जीता और निर्णायक मुकाबले में वेस्ट जर्मनी पर जीत हासिल की। उसी टूर्नामेंट के क्वार्टर फाइनल दौर में उन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ दो माइनस एक की जीत में दो गोल दागे। आरंभिक वर्ष। माराडोना का जन्म लानूस में एक गरीब परिवार में हुआ, जो कुरिएंटस प्रोविंस में स्थानांतरित हो गई, लेकिन उनका पालन पोषण विला फियोरिटो में हुआ, जो ब्यूनस आयर्स के दक्षिणी बाहरी भाग में बसी एक झोपड़पट्टी है। तीन बेटियों के बाद वे पहले पुत्र थे। उनके दो छोटे भाई हैं, ह्यूगो और एडवर्डो। वे दोनों भी पेशेवर फुटबॉल खिलाड़ी ही थे। दस साल की उम्र में माराडोना एक प्रतिभा स्काउट द्वारा चयनित किए गए, जब वे पड़ोस के रोजा एस्ट्रेला क्लब में खेल रहे थे। वे लॉस के बुलेटास के प्रधान बन गए, ब्यूनस आयर्स की अर्जेंटिनोस जूनियर्स की एक जूनियर टीम। बारह वर्षीय बॉल बॉय के रूप में उन्होंने फर्स्ट डिवीजन खेलों के मध्यकाल विराम के दौरान गेंद के साथ अपनी जादुई प्रतिभा दिखाकर दर्शकों को खुश करते थे। क्लब कैरियर। 20 अक्टूबर 1976 में माराडोना ने अपनी सोलहवीं सालगिरह से 10 दिन पहले अर्जेंटिनोस जूनियर्स के साथ पेशेवर शुरुआत की। उन्होंने एक मिलियन पाउंड के लिए बोका जूनियर्स में अंतरण से पहले तक 1981 और 1976 के बीच वहां खेला। 1981 सीजन के दौरान टीम के मध्यकाल में शामिल होकर माराडोना पूरे 1982 में खेले और अपना प्रथम लीग विजेता पदक भी हासिल किया। अर्जेंटिनोस जूनियर्स के लिए खेलते हुए इंग्लिश क्लब शेफील्ड यूनाइटेड ने उनकी सेवाएं पाने के लिए एक सौ अस्सी शून्य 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 पाउंड की बोली लगाई, जो खारिज कर दी गई। 1982 के विश्व कप के बाद जून में माराडोना उस समय के विश्व रिकॉर्ड कीमत 5 मिलियन पाउंड पर स्पेन में बार्सिलोना के लिए अंतरित हुए। 1983 में कोच सीजर लुई मेनोटी की देखरेख में बार्सिलोना और माराडोना ने रियल मैड्रिड को हराकर कोपा डेल रे जीता और एथलेटिक डे बिलबाओ को हराकर स्पेनिश सुपर कप जीता। हालांकि बार्सिलोना के साथ माराडोना का कार्यकाल मुश्किल भरा रहा। सर्वप्रथम हेपेटाइटिस के साथ मुकाबला और फिर एथलेटिक बिलबाओ के एंडनी गोइकोएटसेया के द्वारा गलत समय वाली मुठभेड़ के कारण टूटे एक पैर ने उनके करियर को खतरे में डाल दिया, लेकिन माराडोना की शारीरिक शक्ति और इच्छा शक्ति ने उनके जल्द ही मैदान में वापस आने को संभव बनाया।
बार्सिलोना में लगातार माराडोना कभी टीम के निदेशक और विशेषकर क्लब के अध्यक्ष जोसेफ लुइस नुनेस के साथ विवादों में उलझ जाते थे। परिणामस्वरूप अंततः उन्नीस सौ चौरासी में उन्होंने कैंप नोउ से हटाए जाने की मांग की। वे इटली के सेरी के नापोली में फिर एक रिकॉर्ड शुल्क 6.9 मिलियन पाउंड के साथ स्थानांतरित किए गए। नापोली में माराडोना अपने पेशेवर कैरियर के शीर्ष पर पहुंचे। वे जल्द ही क्लब के प्रशंसकों के बीच एक बहुत ही पसंदीदा खिलाड़ी बन गए और अपने समय में उन्होंने टीम को उसके इतिहास के सबसे सफल दौर में पहुंचा दिया। माराडोना के नेतृत्व में नापोली ने अपना एकमात्र सेरी इटालियन चैंपियनशिप एक हज़ार नौ सौ छियासी बटा सतासी और उन्नीस सौ नवासी उन्नीस सौ नब्बे में जीता और दो बार वर्ष एक नौ आठ आठ, एक नौ आठ नौ और एक नौ आठ सात, एक नौ आठ आठ में वे लीग में दूसरे स्थान पर आए। माराडोना के दौर में नापोली को मिले अन्य सम्मानों में उन्नीस सौ सतासी का कोपा इटालिया, उन्नीस सौ नवासी में यूएफा कप और उन्नीस सौ नब्बे का इटालियन सुपर कप शामिल हैं। माराडोना एक हज़ार नौ सौ सतासी बटा अट्ठासी सेरी में सर्वाधिक स्कोर बनाने वाले रहे। हालांकि इटली में बिताए गए समय के दौरान माराडोना की व्यक्तिगत समस्याओं में वृद्धि हुई। उनके कोकीन का सेवन जारी रहा और जाहिर तौर पर तनाव के कारण खेलों और अभ्यासों से दूर रहने के कारण क्लब द्वारा उन पर सत्तर हजार अमेरिकी डॉलर का जुर्माना लगाया गया। वहां एक नाजायज बेटे को लेकर उन्हें निंदा का सामना करना पड़ा और कैमोरा के साथ अपनी कथित दोस्ती के कारण भी वे संदेह के घेरे में रहे। कोकीन के लिए किए गए ड्रग परीक्षण में असफल होने पर मिले पंद्रह महीने की पाबंदी के बाद माराडोना ने उन्नीस सौ बानवे में अपमानित होकर नापोली छोड़ दिया। जब तक वे अपनी अगली टीम सेविला में शामिल हुए, उन्हें पेशेवर फुटबॉल खेले दो वर्ष हो चुके थे। उन्नीस सौ तिरानवे में वे नेवल्स ओल्ड बॉयज के लिए खेले और उन्नीस सौ पचानवे में दो वर्षों के लिए बोका जूनियर्स के पास लौट गए। माराडोना उन्नीस सौ छियासी विश्व कप से कुछ ही समय पहले टोटेनहम हॉटस्पर की ओर से इंटर मिलान के खिलाफ एक दोस्ताना मैच में नजर आए। यह मैच जो टोटेनहम ने दो माइनस एक से जीता, ओसीए आर्डिलेस का उपहार था, जिसने अपने मित्र माराडोना को खेलने पर जोर दिया। वे ग्लेन होडल के साथ खेले, जिन्होंने अर्जेंटीना के लिए अपने नंबर दस की शर्ट छोड़ दी। उस वर्ष के विश्वकप में इंग्लैंड के खिलाफ अपना गोल ऑफ the century के दौरान माराडोना ने ड्रिबल करते हुए होडल को चकमा दिया। अंतर्राष्ट्रीय कैरियर। नापोली में बिताए अपने समय के साथ ही माराडोना ने अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल जगत में अपनी प्रसिद्धि पाई। अर्जेंटीना की राष्ट्रीय फुटबॉल टीम एल्बिसेलेस्टेस के लिए खेलते हुए उन्होंने लगातार चार फीफा वर्ल्ड कप टूर्नामेंटों में भाग लिया, जिसमें उन्होंने उन्नीस सौ छियासी में अर्जेंटीना को विजय दिलाई और उन्नीस सौ नब्बे में दूसरा स्थान दिलाया। उन्होंने 16 वर्ष की आयु में अपने अंतर्राष्ट्रीय कैरियर की पूर्णतया शुरुआत 27 फरवरी 1977 में हंगरी के खिलाफ की। 18 वर्ष की आयु में उन्होंने अर्जेंटीना के लिए वर्ल्ड यूथ चैंपियनशिप खेला और उस टूर्नामेंट के नायक बने जो सोवियत संघ से तीन माइनस एक की जीत हासिल करके चमके।
दो जून उन्नीस सौ उन्यासी में माराडोना ने स्कॉटलैंड के हेम्पडेन पार्क के खिलाफ अपना प्रथम सीनियर अंतर्राष्ट्रीय गोल किया, जिसमें उनकी टीम ने तीन माइनस एक से जीत हासिल की। उन्नीस सौ बयासी विश्व कप। माराडोना ने उन्नीस सौ बयासी में अपना प्रथम विश्व कप टूर्नामेंट खेला। पहले दौर में बचाव में माहिर अर्जेंटीना बेल्जियम से हार गई। हालांकि टीम ने दूसरे दौर में प्रवेश करने के लिए हंगरी और एल साल्वाडोर को आसानी से हरा दिया, लेकिन वे दूसरे दौर में ब्राजील और फिर संभावित विजेता इटली से पराजित हुए। माराडोना सभी पांच मैचों में बिना स्थानापन्न हुए खेले, परंतु ब्राजील के खिलाफ खेले गए मैच में खेल की समाप्ति से पांच मिनट पहले उन्हें एक गंभीर फाउल करने के कारण खेल से बाहर कर दिया गया। उन्नीस सौ छियासी विश्व कप। माराडोना की कप्तानी में अर्जेंटीना की राष्ट्रीय टीम ने मेक्सिको में खेले गए निर्णायक मैच में पश्चिम जर्मनी को हराकर उन्नीस सौ छियासी के फीफा विश्व कप में जीत हासिल किया। उन्नीस सौ छियासी के विश्व कप के दौरान माराडोना ने अपने वर्चस्व को कायम रखा और वे टूर्नामेंट के सबसे सक्रिय खिलाड़ी थे। उन्होंने अर्जेंटीना गेम के हर क्षण को खेला, पांच गोल दागे और पांच में सहायता की। यद्यपि उनकी ख्याति को पुख्ता करने वाले वे दो गोल थे जो उन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ दो माइनस एक से जीते गए क्वार्टर फाइनल मैच के दौरान किए। विशेषकर यह मैच अर्जेंटीना और ग्रेट ब्रिटेन के यूनाइटेड किंगडम और उत्तरी आयरलैंड के मध्य चल रही फाल्कलैंड्स युद्ध के दौरान खेली गई और इससे जुड़ी भावनाएं मैच के दौरान भी वातावरण में देखी गई। रिप्ले से पता चला कि उसका पहला गोल हाथ से गेंद को मारकर किया गया था। मैराडोना शर्मीले कपटपूर्ण थे। उन्होंने उसकी व्याख्या मैराडोना के सर से थोड़ा और थोड़ा भगवान के हाथों से के रूप में की। यह हैंड ऑफ गॉड या ल मनो द डियोस के नाम से जाना जाता है। आखिरकार बाईस अगस्त दो हज़ार पाँच में अपने एक टीवी शो पर माराडोना ने यह स्वीकार किया कि उन्होंने गेंद को जानबूझकर कर हाथों से मारा था और उन्हें तुरंत ही इस बात का एहसास हो गया था कि वह गोल नाजायज था। हालांकि इंग्लैंड के खिलाड़ियों के क्रोध के बावजूद इस गोल का वजूद कायम रहा। माराडोना के दूसरे गोल को बाद में फीफा द्वारा विश्व कप के इतिहास का सर्वश्रेष्ठ गोल नामित किया जाना था। उन्हें गेंद अपने हिस्से में प्राप्त हुई, उन्होंने गेंद को घुमाया और उसे ग्यारह बार छूते हुए और इंग्लैंड के पांच आउटफील्ड खिलाड़ियों और गोलरक्षक पीटर शिल्टन को चकमा देते हुए फील्ड की आधी लंबाई दौड़कर तय किया। इस गोल को दो हज़ार दो में फीफा द्वारा आयोजित एक ऑनलाइन चुनाव में सदी का सर्वश्रेष्ठ गोल चुना गया। इसके बाद माराडोना ने बेल्जियम के खिलाफ सेमीफाइनल में दो और गोल किए, जिसके दूसरे गोल में उनका एक और कलाप्रवीण ड्रिबलिंग प्रदर्शन शामिल था। फाइनल में विरोधी पक्ष पश्चिमी जर्मन ने डबल मार्किंग के द्वारा उन्हें नियंत्रित करने की कोशिश की, लेकिन फिर भी उन्होंने विजयी गोल के लिए जॉर्ज बुरुचागा को अंतिम पास देने के लिए स्थान खोज ही लिया। अर्जेंटीना ने एजटेका स्टेडियम में एक सौ पंद्रह शून्य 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 दर्शकों के सामने पश्चिमी जर्मनी को तीन माइनस दो से हराया और माराडोना ने विश्व कप ट्रॉफी को अपने हाथों से ग्रहण किया और यह सुनिश्चित किया कि फुटबॉल के इतिहास में उन्हें एक महान हस्ती के रूप में याद किया जाएगा। उनके लिए एक श्रद्धांजलि में एजटेका स्टेडियम के अधिकारियों ने सदी का गोल दागती उनकी एक मूर्ति बनवाई और उसे स्टेडियम के प्रवेश द्वार पर स्थापित किया।
उन्नीस सौ नब्बे विश्व कप। उन्नीस सौ नब्बे के फीफा विश्व कप में माराडोना ने फिर अर्जेंटीना की कप्तानी की। एक टखने की चोट ने उनके समग्र प्रदर्शन को प्रभावित किया और चार साल पहले के मुकाबले वे बहुत कम प्रभावशाली रहे। अर्जेंटीना पहले दौर में लगभग बाहर हो गया था, वह अपने समूह में केवल तीसरे स्थान की योग्यता पा सका। ब्राजील के खिलाफ 16 मैचों के दौर में क्लॉडियो कानिजिया ने माराडोना द्वारा सेट किए जाने के बाद एकमात्र गोल दागा। क्वार्टर फाइनल में अर्जेंटीना ने युगोस्लाविया का सामना किया। 120 मिनट के बाद यह मैच शून्य माइनस शून्य पर खत्म हुआ और माराडोना द्वारा गोल के केंद्र में मारे गए एक कमजोर शॉट के कारण चूके एक पेनल्टी शूटआउट के बावजूद भी अर्जेंटीना पेनल्टी किक्स के द्वारा इस मैच में आगे रहा। मेजबान देश इटली के खिलाफ सेमीफाइनल में भी एक माइनस एक की बराबरी के बाद पेनल्टी द्वारा ही फैसला किया गया। माराडोना ने बहादुरी के साथ गेंद को उसी बिंदु पर मारा जहां वे पहली बार चूक गए थे और इस बार वे अपने प्रयास में सफल रहे। निर्णायक मैच में अर्जेंटीना एक माइनस शून्य के अंतर से पश्चिम जर्मनी से पराजित हुआ। मैच का एकमात्र गोल आंद्रेआस ब्रेमे द्वारा रूडी वोलर पर पिचासीवें मिनट में किए गए एक विवादास्पद फाउल से मिले पेनल्टी का परिणाम था। उन्नीस सौ चौरानवे विश्व कप। उन्नीस सौ चौरानवे के फीफा विश्व कप में माराडोना केवल दो मैचों में खेले, जिनमें उन्होंने ग्रीस के खिलाफ एक गोल किया। यह गोल उन्होंने एफेड्रिन डोपिंग के लिए किए गए ड्रग परीक्षण में विफल होने के कारण घर भेज दिए जाने से पहले किया था। अपनी आत्मकथा में माराडोना का यह तर्क था कि यह परीक्षा परिणाम उनके व्यक्तिगत ट्रेनर के रिप फ्यूअल नामक शक्तिवर्धक पेय पदार्थ दिए जाने के कारण था। उनका दावा था कि उस पेय पदार्थ के अमेरिकी संस्करण में अर्जेंटीनी संस्करण के विपरीत वह रसायन निहित था और उसके खत्म हो जाने पर उनके कोच को अनजाने ही अमेरिकी संस्करण खरीदना पड़ा। फीफा ने उन्हें यूएसए चौरानवे से निष्कासित कर दिया और अर्जेंटीना दूसरे दौर में बाहर हो गया। माराडोना ने अलग से यह दावा भी किया है कि फीफा के साथ उनका एक समझौता हुआ था कि वह उन्हें प्रतिस्पर्धा से पहले अपना वजन कम करने के लिए वह ड्रग लेने की अनुमति देगा ताकि वे खेल सकें, जिससे यह संगठन मुकर गया। माराडोना के अनुसार ऐसा इसलिए था ताकि उनकी अनुपस्थिति के कारण विश्व कप अपनी प्रतिष्ठा न खो दे। उनका यह आरोप कभी सिद्ध नहीं किया गया। खेल शैली। माराडोना का शरीर चुस्त था और वे शारीरिक दबाव को अच्छी तरह समझते थे। उनके मजबूत पैर और कम गुरुत्व के केंद्र उन्हें कम स्प्रिंट में फायदा देते थे। उनके शारीरिक ताकत का प्रदर्शन उनके द्वारा बेल्जियम के विरुद्ध उन्नीस सौ छियासी विश्व कप में दागे गए दो गोलों से होता है। माराडोना एक रणनीतिकार और एक टीम खिलाड़ी थे, साथ ही वे गेंद के साथ उच्च तकनीकी भी थे। वे स्वयं को सीमित स्थान पर प्रभावी ढंग से संचालित कर सकते थे और वे केवल उस गोलमाल से बाहर निकलने के लिए या टीम के किसी खाली सदस्य की सहायता करने के लिए रक्षकों को आकर्षित करते थे। छोटे कद के परंतु मजबूत होने के कारण अपने पीछे एक रक्षक के होने के बाद भी वे गेंद को काफी लंबे समय तक बचाए रख पाते थे, ताकि उनके टीम के किसी खिलाड़ी के दौड़कर पहुंचने या एक त्वरित शॉट के लिए जगह मिलने का इंतजार कर सकें।
माराडोना के विशिष्ट चालों में से एक थी कि वे बाएं विंग से पूरी तेजी से ड्रिबलिंग कर सकते थे और प्रतिद्वंद्वी के गोल सीमा क्षेत्र में पहुंचकर वे अपने टीम के खिलाड़ियों को सटीक पास देते थे। एक और विशिष्ट शॉट था राबोना, जो पूरा वजन अपने ऊपर रखने वाले पैरों के पीछे का एक रिवर्स क्रॉस शॉट था। इस कौशल ने खेल में कई मदद दी, जैसे 1990 में स्विट्जरलैंड के खिलाफ खेले गए दोस्ताना मैच में रेमोन दियाज के हेडर के लिए दिया गया शक्तिशाली क्रॉस। वे एक खतरनाक फ्री किक लेने वाले भी थे। सेवानिवृत्ति और सम्मान। प्रेस द्वारा वर्षों तक पीछा किए जाने पर एक बार माराडोना ने उन संवाददाताओं पर संपीड़ित हवा राइफल चला दी, जो उनका कहना था कि उनकी गोपनीयता पर हमला कर रहे थे। उनके पूर्व टीम के साथी जॉर्ज वाल्डेनो की कही यह बात कई लोगों की भावनाओं को व्यक्त करती है। He is someone many people want to emulate, a controversial figure, loved, hated, who stirs great upheaval, especially in Argentina. Stressing his personal life is a mistake. Maradona has no peers inside the pitch, but he has turned his life into a show, and is now living a personal ordeal that should not be imitated. 2000 में माराडोना ने अपनी आत्मकथा प्रकाशित की यो सोय एल डिएगो, जो उनके स्वदेश में तुरंत एक बेस्टसेलर बन गया। दो साल बाद माराडोना ने इस पुस्तक की Cuban royalty, the Cuban people and Fidel को दान कर दी। फीफा ने 2000 में प्लेयर ऑफ the century का चुनाव करने के लिए इंटरनेट पर प्रशंसकों का एक चुनाव आयोजित किया। माराडोना तिरपन दशमलव छह प्रतिशत वोट पाकर चुनाव में अग्रणी स्थान पर रहे। तथापि बाद में पुरस्कार का फैसला कैसे किया जाएगा इसकी मूल घोषणा के विपरीत फीफा ने फुटबॉल परिवार को नियुक्त किया, जिसमें फुटबॉल विशेषज्ञ शामिल थे और उन्होंने पेले को यह सम्मान देने के पक्ष में अपना मतदान किया। माराडोना ने इस प्रक्रिया में परिवर्तन का विरोध करते हुए कहा कि यदि पेले को उनका स्थान दिया गया तो वे समारोह में उपस्थित नहीं होंगे। आखिरकार दो पुरस्कार बनाए गए और इस जोड़ी में दोनों को दिया गया। माराडोना ने अपना पुरस्कार स्वीकार कर लिया, लेकिन पेले को औपचारिक रूप से सम्मान दिए जाने का इंतजार किए बिना ही वहां से चले गए। 2001 में अर्जेंटीना फुटबॉल एसोसिएशन ने फीफा प्राधिकार को माराडोना के लिए 10 नंबर जर्सी को रिटायर करने के लिए कहा। फीफा ने इस अनुरोध को अस्वीकार कर दिया, फिर भी अर्जेंटीना के अधिकारियों का कहना है कि फीफा ने संकेत दिया है कि वह ऐसा करेगा। माराडोना ने अन्य प्रशंसक चुनाव जीते, जिसमें 2002 का एक फीफा चुनाव शामिल है जिसमें इंग्लैंड के खिलाफ उनके द्वारा दागे गए दूसरे गोल को विश्व कप के इतिहास में दागा गया सर्वश्रेष्ठ गोल चयनित किया गया। All time ultimate world cup team निर्धारित करने के लिए किए गए चुनाव में भी उन्होंने सर्वाधिक वोट जीते। 26 दिसंबर 2003 में अर्जेंटिनोस जूनियर ने अपने स्टेडियम का नाम माराडोना के नाम पर रखा।
22 जून 2005 में यह घोषणा की गई कि माराडोना बोका जूनियर्स में उनके खेल उपाध्यक्ष के रूप में लौटेंगे और फर्स्ट डिवीजन तालिका के प्रबंधन का कार्यभार संभालेंगे। 1 अगस्त 2005 को उनका अनुबंध शुरू हुआ और उनके सबसे पहले सुझावों में से एक बहुत कारगर साबित हुआ। वह माराडोना ही थे जिन्होंने अल्फियो बासिल को नए कोच के रूप में लेने का फैसला किया। माराडोना द्वारा खिलाड़ियों के साथ एक निकट संबंध को प्रोत्साहित करने के साथ बोका की जीत का सफर शुरू हुआ और 2005 में उसने अपर्टूरा खिताब, 2006 में क्लॉसुरा खिताब, 2005 में कोपा सुडमेरिका और 2005 में रिकोपा सुडमेरिका खिताब जीते। 15 अगस्त 2005 में माराडोना ने एक मेजबान के रूप में अर्जेंटाइन टेलीविजन के ला नोचे डेल टेन नामक एक टॉक वैरायटी शो से अपनी शुरुआत की। उनकी प्रथम रात्रि के मुख्य अतिथि थे पेले। दोनों ने दोस्ताना ढंग से बातचीत की और अतीत की कड़वाहटों का कोई संकेत नहीं दिया। हालांकि इस शो में एक कार्टून खलनायक भी शामिल था जिसकी साफ तौर पर पेले के साथ शारीरिक समानता थी। अगली शामों में एक अवसर को छोड़कर वे सभी रेटिंग में आगे रहे। अधिकांश मेहमान फुटबॉल जगत या फिल्मी जगत से लाए गए थे, जिनमें जिडान, रोनाल्डो और हर्नान क्रेस्पो शामिल थे, लेकिन इनमें फिदेल कास्त्रो और माइक टायसन जैसे अन्य उल्लेखनीय हस्तियों के साथ साक्षात्कार भी शामिल था। 26 अगस्त 2006 में यह घोषणा की गई कि माराडोना एएफए के साथ अपनी असहमति के कारण बोका जूनियर्स में अपना पद छोड़ रहे हैं, जिसने बासिल को अर्जेंटीना की राष्ट्रीय फुटबॉल टीम के लिए चयनित किया था। सबिया के पुरस्कार विजेता फिल्म निर्माता एमिर कुस्तुरिका ने माराडोना के जीवन पर एक वृत्तचित्र का निर्माण किया, जिसका शीर्षक था माराडोना। मई 2006 में माराडोना यूके के सॉकर एड के लिए खेलने को राजी हो गए। सितंबर 2006 में माराडोना ने स्पेन में एक तीन दिवसीय आंतरिक फुटबॉल विश्व कप टूर्नामेंट में अपने प्रसिद्ध नीली और सफ़ेद संख्या 10 में अर्जेंटीना की कप्तानी की। इसके अलावा 2006 में डिएगो माराडोना को micro algae spirulina against malnutrition IIMSAM के उपयोग के लिए इंटरगवर्नमेंटल इंस्टीट्यूशन का सद्भावना राजदूत नियुक्त किया गया। 22 मार्च 2010 में माराडोना एक लंदन स्थित अखबार दी टाइम्स द्वारा 10 महानतम विश्व कप खिलाड़ियों में पहले स्थान पर चुने गए। प्रबंधकीय कार्य, क्लब प्रबंधन। उन्होंने अर्जेंटिनोस जूनियर्स के पूर्व मिडफील्ड साथी कार्लोस फ्रेन के साथ कोच के रूप में कार्य करने का प्रयास किया। इस जोड़ी ने मंडियो ऑफ कोरियंस और रेसिंग क्लब में नेतृत्व किया, लेकिन सफलता कम ही मिली। अंतर्राष्ट्रीय प्रबंधन। 2008 में अर्जेंटीना के राष्ट्रीय फुटबॉल टीम के कोच अफियो बासिल के इस्तीफे के बाद डिएगो माराडोना ने तुरंत इस खाली पद के लिए अपनी उम्मीदवारी का प्रस्ताव रखा। कई प्रेस सूत्रों के अनुसार उनके प्रमुख प्रतिद्वंद्वी थे Diego Simeone, Carlos Bianchi, Miguel Angel Russo और सर्जियो बतिस्ता।
29 अक्टूबर 2008 में एएफए के अध्यक्ष जूलियो ग्रोंडोना ने पुष्टि की कि दिसंबर 2008 से माराडोना राष्ट्र की ओर से कोच होंगे। 19 नवंबर 2008 में Diego Maradona ने पहली बार अर्जेंटीना को उस समय संचालित किया जब उसने ग्लासगो में स्थित हैम्पटन पार्क में स्कॉटलैंड के खिलाफ मुकाबला किया और जिसे अर्जेंटीना ने एक माइनस शून्य से जीता। ग्लासगो का शहर माराडोना के इतिहास में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है क्योंकि वह हैम्पटन पार्क ही था जहां माराडोना ने अर्जेंटीना के लिए उन्नीस सौ उन्यासी में पहला गोल दागा था। राष्ट्रीय टीम के प्रभारी होते हुए अपने प्रथम तीन मैच जीतने के बाद उन्होंने बोलिविया के खिलाफ छह माइनस एक की हार का सामना किया और टीम की अब तक की निकृष्टतम हार की बराबरी की। 2010 के विश्व कप टूर्नामेंट के लिए सिर्फ दो योग्यता मैच के शेष रहते अर्जेंटीना पांचवें स्थान पर था और अर्हता प्राप्त करने में असफल होने की संभावना का सामना कर रहा था, लेकिन आखिरी दो मैचों में जीत ने उसे फाइनल में जाने की योग्यता प्रदान की। अर्जेंटीना द्वारा योग्यता प्राप्त करने के बाद माराडोना ने खेल पश्चात आयोजित एक सजीव संवाददाता सम्मेलन में अभद्र भाषा का प्रयोग किया जिसके तहत उन्होंने मीडिया के सदस्यों को कहा, suck it and keep on sucking it. प्रतिक्रिया स्वरूप फीफा ने फुटबॉल से जुड़ी उनकी सभी गतिविधियों पर दो महीने का प्रतिबंध लगाया और उनके भविष्य के आचरणों के लिए चेतावनी देते हुए पच्चीस हजार स्विस फ्रैंक का जुर्माना लगाया। उन पर लगा प्रतिबंध 15 जनवरी 2010 को समाप्त हुआ। उनके प्रतिबंध के दौरान अर्जेंटीना का एक दोस्ताना मैच देश में चेक रिपब्लिक 15 दिसंबर को निर्धारित हुआ, परंतु यह बाद में रद्द कर दिया गया। निजी जीवन। परिवार। उनके माता-पिता Diego Maradona सीनियर और डाल्मा साल्वाडोर फ्रेंको हैं। उनके परनाना मटेओ करियोलिक का जन्म कोरकुला, डाल्मेशिया, अब क्रोएशिया हुआ था और वे अर्जेंटीना में बस गए, जहां माराडोना की नानी साल्वाडोरा का जन्म हुआ। साल्वाडोरा ने अपनी बेटी का नाम क्रोएशियाई क्षेत्र पर डाल्मा रखा और जिनके नाम पर माराडोना ने अपनी बड़ी बेटी का नाम रखा। माराडोना ने अपनी लंबे समय की मंगेतर क्लाउडिया विलाफने से अपनी पुत्रियों के जन्म के पश्चात डाल्मा नीरा और गियनीना डिनोरा 7 नवंबर उन्नीस सौ नवासी को ब्यूनस आयर्स में शादी कर ली। 2009 में डिनोरा के मां बनने पर माराडोना दादा बन गए। अपनी आत्मकथा में माराडोना मानते हैं कि वे हमेशा क्लाउडिया के प्रति वफादार नहीं थे, हालांकि वे उसे अपने जीवन के प्यार के रूप में संदर्भित करते हैं। माराडोना और विलाफने ने 2004 में तलाक ले लिया। बेटी डाल्मा ने बाद में कहा कि तलाक सभी के लिए सबसे अच्छा समाधान था, क्योंकि उसके माता-पिता मित्रवत बने रहे। श्रद्धांजलि की एक श्रृंखला के लिए उन्होंने जून 2005 में नापोली की एक साथ यात्रा की तथा 2006 फीफा वर्ल्ड कप के दौरान अर्जेंटीना के मैचों सहित कई अन्य अवसरों पर भी उन्हें एक साथ देखा गया। तलाक की कार्यवाही के दौरान माराडोना ने स्वीकार किया कि वे डिएगो सिनाग्रा के पिता हैं।
इतालवी अदालत ने उन्नीस सौ तिरानवे में पहले ही यह निर्णय दे दिया था, जब माराडोना ने पितृत्व को साबित करने या खंडन करने के लिए डीएनए परीक्षण से गुजरने से मना कर दिया। डिएगो जूनियर ने पहली बार माराडोना से 2003 में मुलाकात, जब वह नेपल्स में एक गोल्फ कोर्स में चालाकी से घुस गया जहां माराडोना खेल रहे थे। तलाक के बाद क्लाउडिया ने थिएटर निर्माता के रूप में एक कैरियर की शुरुआत की और डाल्मा ने अभिनय कैरियर में पदार्पण किया। उसने लॉस एंजल्स के एक्टर्स स्टूडियो में भाग लेने की इच्छा व्यक्त की है। उनकी छोटी बेटी गियनीना की सगाई अब एटलेटिको मैड्रिड के स्ट्राइकर सर्जियो अगुएरो से हो चुकी है। उनका बेटा डिएगो सिनाग्रा इटली में एक फुटबॉलर है। नशीली दवाओं का दुरुपयोग और स्वास्थ्य मुद्दे। 1980 के मध्य से 2004 तक डिएगो माराडोना कोकीन के आदी थे। उन्होंने कथित तौर पर इस ड्रग का सेवन उन्नीस सौ तिरासी में बार्सिलोना में शुरू किया। जिस समय वे नापोली के लिए खेल रहे थे, उसी समय से उन्हें नियमित लत लग चुकी थी, जिसने अब उनके फुटबॉल खेलने की क्षमता में हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया था। उनके खेल से संन्यास लेने के कई वर्षों तक उनका स्वास्थ्य गंभीर रूप से बिगड़ता गया। 4 जनवरी 2000 में उरुग्वे के पुंटा डेल एस्ट में छुट्टियां मनाने के दौरान माराडोना को एक स्थानीय क्लिनिक के आपात कमरे में फौरन ले जाना पड़ा। एक पत्रकार सम्मेलन में डॉक्टरों ने कहा कि एक अंतर्निहित स्वास्थ्य समस्या के कारण हृदय की मांसपेशियों के क्षतिग्रस्त होने का पता चला है। यह बाद में पता चला कि उनके खून में कोकीन की मात्रा पाई गई है और माराडोना को पुलिस के समक्ष सारी स्थिति स्पष्ट करनी पड़ी। इसके बाद वे अर्जेंटीना छोड़कर एक ड्रग पुनर्वास योजना का पालन करने के लिए क्यूबा चले गए। माराडोना में वजन बढ़ने की प्रवृत्ति थी और अपने खेल कैरियर के अंत से ही वे तेजी से बढ़ते हुए मोटापे से ग्रसित रहे, जब तक कि 6 मार्च 2005 में कोलंबिया के कार्टाजेना डी इंडियाज में एक क्लिनिक में उन्होंने अपनी गैस्ट्रिक बाईपास सर्जरी नहीं करवा ली। जब थोड़े समय बाद माराडोना वापस सार्वजनिक दृष्टि में आए, तब वे काफी दुबले हो चुके थे। 18 अप्रैल 2004 में डॉक्टरों ने बताया कि माराडोना कोकीन का अतिरिक्त सेवन करने के कारण बहुत गंभीर हृदयपेशी रोधगलन का शिकार हो गए हैं और उन्हें ब्यूनस आयर्स के अस्पताल के गहन चिकित्सा कक्ष में भर्ती कराया गया। बड़ी तादाद में प्रशंसक क्लिनिक के आसपास एकत्र हुए। दिल का दौरा पड़ने के कुछ दिनों बाद एक नर्स मोबाइल फोन से माराडोना की तस्वीरें लेते हुए पकड़ी गई और उसे अस्पताल के प्रबंधकों द्वारा तुरंत निलंबित कर दिया गया। 23 अप्रैल को उन्हें श्वासयंत्र से बाहर लाया गया और 29 अप्रैल को अस्पताल से छूटने तक उन्हें कई दिनों के लिए गहन चिकित्सा केंद्र में ही रखा गया। उन्होंने वापस क्यूबा जाने का प्रयास किया, जहां उन्होंने दिल का दौरा पड़ने तक का अपने जीवन का अधिकतर समय व्यतीत किया था, परंतु उनके परिवार वालों ने इसका विरोध किया, जिसके परिणामस्वरूप उन्होंने अपने अभिभावकता के अधिकार का उपयोग कर पाने की अनुमति लेने के लिए एक न्यायिक याचिका दायर की। 29 मार्च 2007 को ब्यूनस आयर्स के एक अस्पताल में माराडोना को फिर से दाखिल करवाया गया। हेपेटाइटिस और मद्यपान के प्रभाव के कारण उनका इलाज किया गया और 11 अप्रैल को अस्पताल से छुट्टी देने के दो दिन बाद उन्हें पुनः भर्ती कर लिया गया।
आने वाले दिनों में उनके स्वास्थ्य को लेकर लगातार अफवाहें रहीं, जिनमें एक महीने के भीतर तीन बार उनके मृत्यु के झूठे दावे शामिल हैं। उन्हें एक शराब संबंधित समस्याओं में विशेषज्ञता वाले एक मनोरोग क्लिनिक में स्थानांतरित कर दिया गया। उन्हें सात मई को छुट्टी दे दी गई। आठ मई 2007 को माराडोना अर्जेंटीना टेलीविजन पर दिखाई दिए और कहा कि उन्होंने मद्यपान करना छोड़ दिया है और ढाई वर्षों से ड्रग का सेवन भी नहीं किया है। राजनीतिक दृष्टिकोण। नब्बे के दशक के दौरान डिएगो माराडोना ने दाहिने विंग और अर्जेंटीना में कार्लोस मेनेम की न्योलिबरल प्रेसिडेंसी का समर्थन किया। हाल के वर्षों में माराडोना ने वामपंथी विचारधाराओं के प्रति अधिक सहानुभूति दिखाई। क्यूबा में अपने उपचार के समय उनकी मित्रता फिदेल कास्त्रो के साथ हो गई। उनके बाएं पैर पर कास्त्रो का टैटू बना है और उनके दाहिने हाथ पर एर्नेस्टो चे ग्वेरा का चित्र बना हुआ है। अपनी आत्मकथा एल डिएगो में उन्होंने इस पुस्तक को कई लोगों और समूहों को समर्पित किया है, जिनमें फिदेल कास्त्रो भी शामिल हैं। उन्होंने लिखा है, to Fidel Castro and through him all the Cuban people. Maradona Venezuela के राष्ट्रपति हुगो चावेज के भी एक समर्थक हैं। 2005 में वे विशेषकर चावेज से मिलने के उद्देश्य से वेनेजुएला गए। वहां मीराफ्लोरेस में चावेज द्वारा उनका स्वागत किया गया। इस बैठक के बाद माराडोना ने दावा किया कि वे एक महान व्यक्ति से मिलने के लिए आए थे, परंतु उनकी मुलाकात एक विशाल व्यक्ति से हुई है। मैं चावेज में विश्वास करता हूँ, मैं चाविटर हूँ। सब कुछ जो फिदेल करता है और सब कुछ जो चावेज करता है, मेरे लिए अच्छा है। उन्होंने उल्लेखनीय रूप से 2005 के मार डेल प्लाटा, अर्जेंटीना में समिट ऑफ the Americas के दौरान साम्राज्यवाद के प्रति अपनी खिलाफत की घोषणा की। वहां उन्होंने अर्जेंटीना में जॉर्ज डब्ल्यू बुश की उपस्थिति का विरोध किया, जिसके तहत उन्होंने स्टॉप बुश लिखी हुई एक टी शर्ट पहनी और बुश को मानव कचरा कहकर संबोधित किया। अगस्त 2007 में माराडोना अपने विरोध में एक कदम और आगे बढ़ गए, जब उन्होंने चावेज के साप्ताहिक टीवी शो पर आकर कहा, मैं हर उस चीज से नफरत करता हूं जो अमेरिका से आती है। मैं इससे पूरी शिद्दत से नफरत करता हूं। दिसंबर 2007 में ईरान के लोगों के समर्थन में माराडोना ने एक हस्ताक्षरित शर्ट भेंट की। उसे ईरानियन विदेश मंत्रालय के संग्रहालय में प्रदर्शित किया जाना है। वित्तीय समस्याएं। मार्च 2009 में इटली के अधिकारियों ने घोषणा की कि माराडोना पर अब भी इटली की सरकार का 37 मिलियन यूरो का टैक्स बकाया है, जिस पर 23.5 मिलियन यूरो का ब्याज प्रोद्भूत है। उन्होंने बताया कि अभी तक माराडोना ने केवल बयालीस हजार यूरो, दो लग्जरी घड़ियों और बालियों के एक सेट का भुगतान ही किया है। लोकप्रिय संस्कृति में थंब राइट 200 px Naples में माराडोना का धार्मिक प्रदर्शन 1986 के बाद से विदेशों में रहने वाले अर्जेंटीना के लोगों के लिए माराडोना का नाम पहचान की निशानी के तौर पर दूरदराज के क्षेत्रों तक में सुनना एक आम बात है। टार्टन सेना इंग्लैंड के खिलाफ हैंड ऑफ गॉड गोल के सम्मान में उसके होकी कोकी के एक संस्करण को गाती है। अर्जेंटीना में माराडोना का जिक्र प्रायः उन्हीं शब्दों का प्रयोग करके किया जाता है जो ख्याति प्राप्त व्यक्तियों के लिए ही आरक्षित हैं।
एक अर्जेंटीनी फ़िल्म एल हिjo de la Novia में कोई पात्र जो एक कैथोलिक पुजारी की नकल करता है एक बार संरक्षक से कहता है, उन्होंने उसे पूजनीय बनाया और फिर क्रॉस पर चढ़ा दिया। जब एक दोस्त ने उसे शरारत की सीमा पार कर जाने पर डांटा, तब उस नकली पुजारी ने प्रत्युत्तर में कहा, लेकिन मैं तो माराडोना के बारे में बात कर रहा था। माराडोना एल कजाडोर the एवेंट्यूरस नामक अर्जेंटीनी हास्य पुस्तक में कई छोटे किरदार में शामिल थे। इसके बंद हो जाने के बाद उसके लेखक ने एक नए अल्पकालिक एल डाई नामक हास्य पुस्तक की शुरुआत की, जिसमें माराडोना को मुख्य चरित्र के रूप में प्रयोग किया गया। रोज़ारियो, अर्जेंटीना में प्रशंसकों ने चर्च ऑफ माराडोना का आयोजन किया। 2003 में माराडोना के 43वें जन्मदिन ने 43 डीडी वर्ष की शुरुआत को चिन्हित किया, डेस्पुएस द डिएगो या डिएगो के बाद इसके 200 संस्थापक सदस्यों के लिए। 10,000 से भी अधिक लोग चर्च के आधिकारिक वेबसाइट के जरिए इसके सदस्य बने। ब्राजील के एक शीतल पेय गुआराना अंटार्कटिका टेलीविजन विज्ञापन में माराडोना को ब्राजील के राष्ट्रीय फुटबॉल टीम के सदस्य के रूप में चित्रित किया गया है, जिसमें वे पीली जर्सी पहने हुए हैं और ब्राजील के कप्तानों काका और रोनाल्डो के साथ ब्राजील का राष्ट्रीय गान गाते हुए नजर आते हैं। बाद में इस विज्ञापन में वे नींद से जागकर यह एहसास करते हैं कि ब्राजील का शीतल पेय ज्यादा पी लेने के कारण उन्हें यह बुरा सपना आता है। इस विज्ञापन ने जारी होने के बाद अर्जेंटीनी मीडिया में कुछ विवाद उत्पन्न किए। माराडोना ने जवाब में कहा कि उन्हें ब्राजील की राष्ट्रीय टीम की जर्सी को पहनने में कोई समस्या नहीं है, लेकिन वे बोका जूनियर्स के पारंपरिक प्रतिद्वंद्वी रिवर प्लेट का शर्ट पहनने से इनकार कर देंगे। कैरियर आंकड़े। क्लब। घरेलू क्लब प्रतियोगिताओं में प्रति मैच गोल करने का समग्र औसत शून्य दशमलव पाँच दो छह है। अंतर्राष्ट्रीय। अर्जेंटीना के लिए लगातार 21 मैचों में और चार विश्व कपों में शुरुआत की। 16 बार राष्ट्रीय टीम के कप्तान के रूप में विश्व कप रिकॉर्ड में प्रवेश। 21 विश्व कप में वे आठ गोल दागते और आठ बार गोल करने में सहायता करते नजर आए, जिसमें 1986 में किए गए पाँच गोल और पाँच सहायता शामिल हैं। अर्जेंटीना की ओर से विश्व कप में दूसरे सर्वाधिक गोल करने वाले के लिए सहबद्ध। आंकड़े। खिलाड़ी। प्रबंधक। सम्मान। Club. Boca Juniors, Primera Division, 1981। Barcelona, Copa del Rey, उन्नीस सौ तिरासी। कोपा डे ला लीगा, उन्नीस सौ तिरासी। स्पेनिश सुपर कप, उन्नीस सौ तिरासी। नापोली, सेरिए ए, उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ नब्बे। कोपा इटली, उन्नीस सौ सतासी। यूएफए कप, उन्नीस सौ अट्ठानवे। इटालियन सुपर कप, एक सौ निन्यानवे। देश Argentina. FIFA world youth championship, उन्नीस सौ उन्यासी। फीफा विश्व कप विजेता, उन्नीस सौ छियासी। रनर अप, उन्नीस सौ नब्बे। आर्टेमियो फ्रेंची ट्रॉफी, उन्नीस सौ तिरानवे। पचहत्तरवीं वर्षगांठ फीफा कप, उन्नीस सौ उन्यासी। वैयक्तिक। फीफा you बीस विश्व कप का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी के लिए गोल्डन बॉल पुरस्कार, उन्नीस सौ उन्यासी। अर्जेंटाइन लीग टॉप स्कोरर, उन्नीस सौ उन्यासी, उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ इक्यासी।
अर्जेंटीना फुटबॉल राइटर के फुटबॉलर ऑफ the year उन्नीस सौ उन्यासी, उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ इक्यासी, उन्नीस सौ छियासी। दक्षिण अमेरिकी फुटबॉलर ऑफ the year उन्नीस सौ उन्यासी, उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ बानवे। इतालवी गुएरन डी ओरो उन्नीस सौ पिचासी। वर्ष के अर्जेंटीनी स्पोर्ट राइटर खिलाड़ी उन्नीस सौ छियासी। फीफा विश्व कप के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी के लिए गोल्डन बॉल उन्नीस सौ छियासी। वर्ल्ड ओन्जे डी ओर में सर्वश्रेष्ठ फुटबॉल खिलाड़ी उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ सतासी। World player of the year उन्नीस सौ छियासी। कपोकानोनिएरे उन्नीस सौ सतासी माइनस अठासी। फुटबॉल की सेवा करने के लिए गोल्डन बॉल उन्नीस सौ छियानवे।